एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जामिया मिलिया इस्लामिया में BA B com B com के बारे में जो स्टूडेंट्स एडमिशन ले रहे हैं उनका आप एंट्रेंस टेस्ट कैसे क्लियर कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा J M I dot C O E की वेबसाइट पे। J M I dot C O E ये याद रखिएगा, ये ऑफिशियल वेबसाइट है जामिया की। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे सारे एडमिशन्स रिलेटेड अपडेट्स और नोटिफिकेशंस आते हैं। तो पहला तो ये एडमिशन सेक्शन आप देख सकते हैं। ये एडमिशन सेक्शन आपका यूजी पीजी वाले से ही आपको अपडेट करना है, क्योंकि बीए और बीकॉम आपका जो है वो अंडर ग्रेजुएट में ही आता है। तो आप यहाँ से फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये फॉर्म फिल करने का लिंक। इसके बाद आपको बता दूँ फॉर्म फिल करने की डेट है पहली चीज़ आपको जो बतानी, फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है ट्वेंटी फिफ्थ मई। डेट तो वैसे ट्वेल्थ मई तक की थी, बट उन्होंने डेट एक्सटेंड कर दी है, तो अभी वो ट्वेंटी फिफ्थ मई हो गई है। Okay, so this is the last date to fill. इसके बाद अब अब हम बात करते हैं प्रॉस्पेक्टस की। तो ये है जामिया मिलिया इस्लामिया का प्रॉस्पेक्टस। आपको सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है क्लिक करके। तो ये आपने डाउनलोड कर लिया, ये इस तरह से ओपन होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा आपका कंटेंट दिया हुआ है इन्होंने। तो सबसे पहले हमें जो देखना है वो देखना है हमें एंट्रेंस डेट के बारे में आपकी, ठीक है। तो आ, हम वो देखते हैं। सो, हम एंट्रेंस डेट देखने से पहले आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन देना चाहेंगे आपके कोर्सेज़ के बारे में, यानी कि बीबीए और बीकॉम के बारे में। तो पहले तो बीबीए और बीकॉम आपका आता है department of commerce and business studies में। इनका कोड है बी ज़ीरो फोर, ठीक है। BBA is bachelor of business administration और बीकॉम ऑनर्स, दोनों ही सिक्स सेमेस्टर्स के ही होते हैं, यानी कि अभी भी जामिया ने इस साल बैचलर्स थ्री ईयर्स का ही रखा है। ओके, तो इनकी सीट्स जो अवेलेबल हैं वो है मैक्सिमम सीट है बी बी ए की फोर्टी फोर और बी कॉम की है फिफ्टी फाइव। इसके अलावा अगर आप इसके फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करें तो मोटा मोटा आपका पड़ेगा, मतलब ये ऑलमोस्ट आपका वन ईयर का होता है, rupees thirteen thousand and hundred for B B A and rupees seven thousand two hundred for B com honours. इसके बाद आपका एक और है बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स, ये आपका आ, उसमें जा चुका है सी यू ई टी में। तो अगर आपको उसके लिए फिल करना है तो आपको सी यू ई टी का फॉर्म फिल करना पड़ेगा। उसके बाद जामिया का फॉर्म फिल करना पड़ेगा, जिसमें आपको सी यू ई टी का एक एप्लीकेशन नंबर देना है। Then आप सी यू ई टी का टेस्ट दे पाएंगे और उसमें उसके मेरिट के हिसाब से आप जामिया में एडमिशन ले पाएंगे। तो अब हम बात करते हैं आपके बी बी ए और बी कॉम की एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। सी यहाँ पे आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स का सेक्शन सी है, नेम ऑफ the programme. यहाँ पे बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स मैंने आपको बताया ना, entrance test C U E T के हिसाब से होगा। और डिस्प्ले फिर तो बी बी ए की बात करें बी कॉम की, तो इसका एंट्रेंस टेस्ट होगा ग्यारह जुलाई को।
ये आप देख सकते हैं। ग्यारह जून को, सॉरी not जुलाई, ग्यारह जून को, एलेवेंथ जून 2022 को इसका टेस्ट होगा। तीन बज के तीस मिनट से पाँच बजे तक का टाइमिंग है, यानी कि आफ्टरनून शिफ्ट में टाइम है। और यहाँ पे टेंटेटिव डेट्स यानी कि अंदाज़न एक डेट भी दी हुई है कि सेलेक्टेड लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स का लिस्ट कब लगेगा। वो लगेगा 25 जुलाई से 30 जुलाई के बीच में, यानी कि आपका पेपर होगा स्टार्टिंग ऑफ जून एंड आपका लिस्ट लगेगा एंड ऑफ जुलाई में। तो उसके बाद हम बात करते हैं आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। बीए इकोनॉमिक्स और bba का दोनों का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम है। सीनियर सेकेंडरी स्कूल का सर्टिफिकेट चाहिए या उसी के कोई बराबर का इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन का सर्टिफिकेट चाहिए, जिसमें 50% से लेस मार्क्स नहीं होने चाहिए बेस्ट फाइव पेपर्स में, बेस्ट फाइव पेपर्स में, ओके। उसके बाद बी कॉम का आप देखिए, सीनियर सेकेंडरी का स्कूल का सर्टिफिकेट इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन में से कोई एक होना चाहिए, 50% मार्क्स कम नहीं होने चाहिए और बेस्ट फाइव पेपर्स में और कंसर्न और fifty percent marks best five papers में और कंसर्न सब्जेक्ट में दोनों में ही कम नहीं होने चाहिए 50% से। इसमें सिर्फ बेस्ट ऑफ फाइव पेपर मांगा है bba में, लेकिन बी कॉम में बेस्ट ऑफ फाइव पेपर और in the subject concerned, okay. तो ये था आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आपका एंट्रेंस डेट। अब आपको मैं बता दूं कि एडमिट कार्ड कब इशू होंगे। तो एडमिट कार्ड आपके इशू होंगे, यहाँ पे 11 जून दिया है आपका, तो एक वीक पहले यानी कि स्टार्टिंग ऑफ जून में आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। तीन दिन पहले भी आते हैं एग्ज़ाम के तीन दिन पहले, जस्ट लाइक आठ जून को भी अगर आपका आ, आता है ना एडमिट कार्ड, तो भी आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं है। एक हफ्ते से तीन दिन पहले तक बीच में कभी भी आ सकता है। तीन दिन पहले आपका कंपलसरी कंपलसरी आ जाएगा। अगर तीन दिन पहले नहीं आता है तो एक इशू है। तो आ, इसके बाद हम बात करेंगे जामिया मिल्लिया इस्लामिया के एंट्रेंस टेस्ट सिलेबस के बारे में। तो उसके लिए आपको बैक करना होगा ये प्रॉस्पेक्टस से। प्रॉस्पेक्टस से आप बैक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेड कलर में लिख के आ रहा है। अब आप कहेंगे यहाँ ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू लिख के आ रहा है, तो ये हर साल सिलेबस चेंज नहीं होता है, क्योंकि जैसे सीबीएसई का होता है ना पैटर्न सेम रहता है, सिलेबस सेम रहता है, वैसे ही इनका भी सिलेबस और पैटर्न सेम ही रहता है। जब ये चेंज करते हैं तो वो अपडेट कर देते हैं। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पहले वो पूछ रहा है आपसे कोर्स टाइप, तो आपका कोर्स टाइप है बैचलर्स, आप इस पर क्लिक कर देंगे। कोर्स नेम आपने लिया है bba और बी कॉम, तो ये बी ज़ीरो फोर आपका आ रहा है। आप इस पर क्लिक कर दोगे और ये आपको कैप्चा टाइप करना है। कैप्चा टाइप करने के बाद आपको ये सर्च ऑप्शन दिख रहा है, ये वाला, आपको जस्ट इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। ये सर्च ऑप्शन में आ गया, यहाँ नीचे ये आ जाएगा B B A B com honours download syllabus of view. आप जब व्यू पे करोगे तो ये सिलेबस डाउनलोड हो जाएगा। देखिए ये सिलेबस डाउनलोड हो गया, यहाँ पे दिया हुआ है आपका फैकल्टी, सेंटर, सब कुछ दिया हुआ है आपका। ये बी कॉम ऑनर्स और bba दोनों के लिए।
Students are employed in industry all over the world ये थोड़ा सा आपका उसके बारे में दिया हुआ है। एंट्रेंस टेस्ट का समरी दिया हुआ है कि आपका पार्ट में आएगा। पार्ट ए में ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएँगे, प्रैक्टिकल पार्ट बी में सब्जेक्टिव या डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन आएँगे। उसके बाद इंटरव्यू, ग्रुप डिस्कशन, पोर्टफोलियो आप ये नहीं होता है आपका, मतलब नॉट एप्लीकेबल है। तो आपका सिर्फ और सिर्फ पार्ट ए होता है। ये देख रहे हैं आप यहाँ पे लिखा हुआ है इन सबके लिए नॉट एप्लीकेबल. ये बाकी सब्जेक्ट्स में ऐसा होता है कि दो टाइप का आता है और उसके बाद इंटरव्यू, ग्रुप डिस्कशन, पोर्टफोलियो होता है, लेकिन इसमें नहीं होता है। तो पार्ट ए जो होगा आपका वो हंड्रेड मार्क्स का होगा, डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा। पासिंग मार्क्स आपको पंद्रह मार्क्स चाहिए। नेगेटिव मार्किंग होती है हर एक रॉन्ग आंसर पे। One wrong answer is equal to zero point two five marks deduct. यानी कि अगर आपने चार गलत करे, यानी कि अगर आपने चार क्वेश्चन गलत करे तो आपका एक मार्क्स कट हो जाएगा फोर रॉन्ग आंसर्स के लिए। ओके, तो इसके बाद हम बात करते हैं कि आपका इंफॉर्मेशन स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया है, ब्लू ब्लैक पेन है तो आपको पता ही है। डिटेल सिलेबस में क्या लिखा है यहाँ पे आप देख लीजिए। लैंग्वेज स्किल्स आपका होगा ट्वेंटी मार्क्स का, to general awareness forty marks का, रीजनिंग ट्वेंटी मार्क्स का और न्यूमेरिकल एबिलिटी आपका ट्वेंटी मार्क्स का। सबसे ज़्यादा जो आपका मार्क्स गेन करने वाला सब्जेक्ट है वो है जनरल अवेयरनेस, फोर्टी मार्क्स का होगा ये आपका। तो टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का ये आएगा। सो, इसमें आपको लैंग्वेज स्किल्स में आपका इंग्लिश हिंदी ही आएगा। जनरल अवेयरनेस में आपको जनरली करना है। रीजनिंग के लिए आपके पास बुक होगी, एंट्रेंस गाइड एक आती है, आप उस पर से कर सकते हैं। रीजनिंग की पर्सनली एक बुक आती है, वो भी कर सकते हैं। न्यूमेरिकल एबिलिटी की भी आती है, आप वहाँ से इसको कर सकते हैं। तो अगर आप इसमें ऐसा कोई आपको लर्न नहीं करना है कुछ ज़्यादा, तो यहाँ से आप आराम से इसको कवर कर सकते हैं इसका syllabus. That's it for the video. Thank you.